हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope मेरे सारे फ्रेंड्स बहुत अच्छे होंगे। आपका मेरे नए ब्लॉग में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, मैं अभी हूँ अंधेरी स्टेशन में खड़ी और वेट कर रही हूँ लोकल ट्रेन का। हाँ, हम कहीं जा रहे हैं। हम हम मीन्स आप और मैं। <laughs> मैं बता दूँ क्या क्या हम कहाँ जा रहे हैं? आ, नहीं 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 बताती नहीं हूँ मैं दिखाती हूँ और साथ आप चलो साथ में हमारे पता चल जाएगा हम कहाँ जा रहे हैं। ये देखो आपसे बात करते करते सामने से लोकल ट्रेन आ रही है और ये सामने एक लड़की खड़ी है इसको पता ही नहीं है कि वो बात करते करते ट्रैक के साइड जा रही है। यार इतने भी मतलब मशगूल मत हो जाओ अपना ध्यान रखा करो। अभी देखती हूँ ट्रेन में काफ़ी भीड़ नज़र आ रही है। अभी देखती हूँ अपना कंपार्टमेंट आने की देर। अरे ये अंकल देखो आराम से अंकल ट्रेन रुकेगी। बीच में मैंने शूट नहीं किया बट अब हम स्टेशन पहुँच चुके हैं और अब हम स्टेशन से बाहर निकलते हैं और देखते हैं फ्रेंड्स हम यहाँ से कैसे जाएँगे, बाय बस जाते हैं या बाय टैक्सी जाते हैं। अब यहाँ से हम स्टेशन के बाहर की ओर निकलते हैं। यहाँ से हम लेफ़्ट लेते हैं और हम बाहर पहुँच जाते हैं। और ये बाहर का नज़ारा है फ्रेंड्स। आप जब भी मुंबई के बारे में देखते हो ये इमारत आपको ज़रूर दिखती होगी। शाम के टाइम ये अलग ही इसकी खूबसूरती नज़र आती है। अब यहाँ से हम देखिए आप सामने देख रहे होंगे टैक्सी, हम यहाँ से टैक्सी लेते हैं और निकलते हैं हमें जहाँ जाना है, मीन्स आपको और मुझे और किसे। <laughs> अभी हमने यहाँ से एक टैक्सी लिया है और ये जो स्टेशन के बाहर का नज़ारा है, ये बाहर का दिखता है ऐसा। आज काफ़ी रोड्स खाली नज़र आ रहे हैं क्योंकि बहुत ये काफ़ी बिज़ी रहने वाला रास्ता है। आम दिनों में इतनी मतलब ईज़िली वे से आप वो ट्रैवल नहीं कर सकते हो, बट आज संडे है तो काफ़ी स्मूथ वे में हम ट्रैवल कर रहे हैं। और ये आगे बीएसटी की बस जा रही है, हम उसको पीछे पीछे फॉलो कर रहे हैं और ये चल रही है, चल रही है। और ये आप देख रहे हो ये है वानखेड़े स्टेडियम। जी हाँ दोस्तों, हम हैं चर्च गेट। <laughs> बिल्कुल सही पहचाना। ये चर्च गेट की पुरानी इमारतें हैं और ये देखो आप आगे कुछ वैनिटी वैन्स लगे हुए हैं वाइट वाइट कलर का। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ज़रूर यहाँ कोई शूटिंग हो रही होगी। आम दिनों में तो यहाँ पे चलने के लिए रास्ता नहीं होता है, आज यहाँ पे शूट हो रही है, that means आज सब कुछ छुट्टी है, सब कुछ खुला खुला है। मीन्स खुला मीन्स रास्ते खुले हुए हैं, बाकी सारी चीज़ें तो बंद ही है। और यहाँ हम ट्रैफिक में रुक गए हैं और आगे चलते हैं ट्रैफिक खुलने के बाद। ये हमारे लेफ़्ट राइट साइड कुछ कुछ चीज़ें हैं, कुछ पुरानी इमारतें हैं, कुछ आ, पुरानी बिल्डिंग्स हैं घर हैं, कुछ कुछ ऑफिसेज हैं, कुछ कुछ आपको मिल जाएँगे यहाँ पे शॉप्स मिलेंगे जो काफ़ी पुराने हैं, बट लोग अब भी यहाँ आते हैं ख़रीदारी करने, क्योंकि क्योंकि यहाँ पे ख़रीदारी करने का ना एक अलग ही मज़ा है। आपको यहाँ ब्रांडेड चीज़ें भी मिलेंगी और लोकल चीज़ें भी मिलेंगी। और यहाँ आप देखिए ये जो इमारत नज़र आ रही है इसे कहते हैं क्रॉफर्ड मार्केट। इसके अंदर आपको हर चीज़ मिलेगी, सस्ती से सस्ती, महँगी से महँगी चीज़, मीन्स होलसेल मार्केट है ये। और ये देखिए उसके बाहर का नज़ारा है। और मैं फिर से वापस आपको याद दिलाऊंगी, आम दिनों पे यहाँ पे चलने के लिए जगह नहीं होती है और आज छुट्टी वाला दिन है तो काफ़ी चीज़ें खुली खुली सी दिख रही हैं। इवन मैं भी पहली बार देख रही हूँ, मतलब ऐसा खाली खाली सा क्रॉफर्ड मार्केट, हमेशा व्यस्त रहने वाला मार्केट रहा है ये। यहाँ पे आपको रोड साइड में अपने left hand and right side पे बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी। अब आप ये देख रहे हो बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पे, कप प्लेट से लेके घर के डेकोरेशन, डोर मेट, कर्टन्स, कपड़े, जूते एंड किचन आइटम, आप, आपको बहुत सारी चीज़ें सस्ती आ, आ, मिल जाएंगी, सस्ते दामों में मिल जाएंगी। आप यहाँ पे बार्गेनिंग भी करवा कर सकते हो और आपको लोग बार्गेन करके देंगे, अच्छा मिलेगा आपको। आपको ऐसा लगेगा कि हाँ जो मैंने पैसे दिए हैं वो बर्बाद नहीं गए हैं। सामने ही हमें एक मस्जिद नज़र आता है और यहाँ से आगे बढ़ने से पहले हम आपको दिखाते हैं कि आगे भी बहुत सारी दुकानें अभी खुल ही रही हैं, कुछ लोगों ने खोल दिया है, तो सबकी टाइमिंग थोड़ी अलग-अलग होती है। और यहाँ से हम थोड़ा आगे जाते हैं अपने लेफ़्ट हैंड साइड में। ये देखो ना आप कितनी खूबसूरत सी ये मस्जिद नज़र आ रही है, देख करके बड़ा सुकून सा लगता है। भागती दौड़ती ज़िंदगी में भगवान का सहारा बहुत ज़रूरी है। और ये हम आगे जाते हैं तो आगे ये एक मंगलदास मार्केट का लेन नज़र आता है अपने लेफ़्ट हैंड साइड में। तो हमें उधर नहीं जाना है, हमें अपने राइट हैंड साइड में स्ट्रेट जाना है हमें। देखो ना कितना अच्छा लग रहा है, एकदम खाली खाली। मैं आपको ना आपको बता नहीं सकती हूँ कि मुझे कितना अच्छा लग रहा है। यहाँ से हम आगे चल रहे हैं चल रहे हैं और यहाँ सामने ये म, मंदिर का एक गुंबद है और ये है मुंबा देवी मंदिर। <laughs> जी हाँ, हम यहीं आ रहे थे और मुंबा देवी मंदिर जो है ये आ, कहा जाता है कि ये मुंबा देवी जो है ये मुंबई के ग्राम देवी हैं और जो भी मुंबई आता है इनका आशीर्वाद लेना बहुत ज़रूरी होता है। इनके आशीर्वाद से ही हम मुंबई वासी अपने जीवन में बहुत आगे तरक्की करते हैं, स्वस्थ रहते हैं। तो हमें इनका आशीर्वाद बना रहे, तो इसलिए आज हम मंदिर दर्शन को आए हैं। देखिए बाहर बहुत सारी यहाँ पे पूजा की सामग्रियाँ मिल रही हैं और अरे बाप रे बाप, आज तो बहुत भीड़ है।
बहुत भीड़। ये देखिए अब कितनी लंबी लाइनें लगी हुई हैं। उससे पहले मैं आपको अंदर की ओर चल के दिखाती हूँ। अंदर जाने के लिए तो काफ़ी लंबी लाइन है। खैर कोई नहीं, मैं आपको बाहर से ही आपका एंट्रेंस दिखाती हूँ और फिर कभी हम आएँगे अंदर दर्शन के लिए। अंदर ऐसे कैमरा अलाउड नहीं है, इसलिए मैं अगर मैं बाद में आऊँ भी तो अंदर दिखा नहीं पाऊँगी। मैं बाहर से ही दर्शन करवा देती हूँ कि आप पे भी माँ मुंबा देवी की कृपा हमेशा बनी रहे। और आगे देखिए यहाँ पे मुंबा देवी की यहाँ पे प्रतिमाएँ बिक रही हैं और बहुत सारे यहाँ पे सिंदूर, प्रसाद, मौली धागा, कुछ देखिए यहाँ पे कुछ पूजा के बर्तन, ये सारी चीज़ें मिल रही हैं। तो लोग अपनी अपनी श्रद्धा, अपनी अपनी हैसियत के हिसाब से यहाँ पे सामान लेते हैं। और देखिए यहाँ पे कई लोग कोरोना को ध्यान में रखते हुए कई लोगों ने मास्क लगाया है, कई लोगों ने नहीं लगाया है। तो देखिए आप यहाँ में देखिए कितनी लंबी लाइन है, कितनी लंबी लाइन है। यहाँ बच्चों को भी लेके आ गए हैं ये। और यहाँ पे बाप रे बाप, ये लाइन तो और लंबी होती जा रही है। ये आगे देखते जाइए देखते जाइए। छोटे छोटे बच्चों को भी लेके आए हैं mummy papa. Welcome back to line. बाप रे, अब भी लाइन ख़त्म ही नहीं हुई। ये देखिए, ये पंडित जी सबको धागा बांधते हैं, यहाँ टीका लगाते हैं, श्रद्धा स्वरूप लोग करवाते हैं। और ये देखिए, ये कितनी सुंदर सुंदर ये सिंदूर दानी है। आ, कुछ शादियों में इस पे सिंदूर दान किया जाता है, ये मुकुट है। और यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएँगी, अच्छी अच्छी मिलेंगी आपको, है ना। आगे देखते हैं। अब बहुत लंबी, बहुत मीन्स बहुत लंबी लाइन है। भगवान के दर्शन हमने बाहर से कर लिए, अब हमें लगने लगी भूख। <laughs> तो चलो अभी हम देखते हैं यहाँ पे क्या मिल सकता है। आ, मुझे मेरी फ्रेंड्स ने बताया था यहाँ पे एक केक मिलता है, है ना। तो हम देखते हैं वो केक वाले भैया हैं या नहीं हैं। आ, उस केक से पता है मेरी बचपन की बहुत सारी यादें जुड़ी हैं। जब मैं छोटी थी तो मैं, हाँ ये वो केक है, ये केक का नाम बापूजी केक है। ये आपको एक जो ये भैया डाल रहे हैं पैकेट में, ये देखो एक पन्नी के अंदर आपको दिख रहा होगा कलरफुल सा। तो ये बापूजी केक है जिसमें बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स डाल के बनाया जाता है। और जब हम कोलकाता जाया करते थे अपनी बड़ी मम्मी के घर तो हम ये अक्सर खाया करते थे। और जब मेरी बड़ी मम्मी घर आती थी हमारे तो वो हमेशा लेके आती थी। तो यहाँ पे हमें मिल गया। तो अब ये देखिए काफ़ी दुकानें खुल गई हैं। ये दूसरे साइड का रास्ता है और यहाँ पे आपको वापस से दिख रही होंगी वही जूते, चप्पल, बैग्स, कपड़े और काफ़ी मतलब लेडीज़ आइटम यहाँ पे काफ़ी कुछ मिलता है। जेंट्स के लिए थोड़ा स्कोप कम है, ऐसे भी जेंट्स को मन नहीं लगता है <laughs> शॉपिंग में, है ना। और हम लेडीज़ को बहुत मन लगता है। और ये देखिए यहाँ पे ये बैग्स हैं और ये दीपावली में जैसे हम फूल मालाएँ सजाते हैं वो फूल मालाएँ भी हैं। तो आगे देखते हैं, ये सारे बैग्स नीचे भी कुछ लगा रखे हैं। आगे चलते हैं, ये कुछ किचन आइटम्स हैं। यहाँ पे छोटे छोटे प्यारे प्यारे बहुत सारी चीज़ें हैं कि लगता है ये भी ले लूँ वो भी ले लूँ, बट अब सारी चीज़ें तो हम ले नहीं सकते हैं। कभी-कभी होता है कि ये लालचवश हम बहुत सारी चीज़ें ख़रीद लेते हैं और घर आने पे पता चलता है अरे यार ये हमने क्यों ले लिया, ये तो हमारे काम की चीज़ें थी ही नहीं। <laughs> क्या करें, हम ऐसे ही हैं। <laughs> चलिए ठीक है, आगे देखिए सुंदर सुंदर डेकोरेशन वाले आइटम हैं जो आप दीपावली में या आम दिनों में भी आप बहुत अच्छे से घर पे सजा सकते हैं। घर पे एक बहुत खूबसूरत सा लुक नज़र आएगा। ये वापस से किचन आइटम्स आ गया है और ये कुछ कांच की कुछ बॉटल्स है, कुछ फ्लावर वाश है, ये भी घर आप घर सजाने को काम में आएंगे। कुछ ये जूस वाले बॉटल्स हैं और ये कुछ ग्लिटर्स हैं और यहाँ आप देखिए आर्टिफिशियल फ्लावर्स हैं जो आप घर में सजा सकते हैं। ये कुछ क्रीपर्स हैं। तो यहाँ पे काफ़ी चीप एंड बेस्ट रेट पे आपको मिल जाएगा, ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। और आप देखिए ये कुछ कुछ दुकानदार थे जिन्होंने कम नहीं किया और कुछ दुकान दुकानदारों ने हमें हमें हमारे भाव पे दिया है। तो आप ये नहीं कह सकते हो कि मीन्स ऐसा ख़राब है, नहीं, ये अच्छा है। डिपेंड कि आप आपका वॉलेट क्या कहता है, आपका वॉलेट कितना अलाउड करता है आपको। बट हाँ, यहाँ पे मतलब कम बजट से लेकर के हाई बजट तक की भी चीज़ें मिल जाएंगी आपको घर डेकोरेशन की। आप देखो सुंदर सुंदर यहाँ पे फ्लावर्स है, हर तरीके के रंग बिरंगे फ्लावर्स हैं। अब आप अपने पसंद के हिसाब से ले सकते हो। ये कुछ मालाएं हैं जो गेंदे के मालाएं होती हैं ना, आप वो घरों में सजा सकते हैं। ये मोस्टली दीपावली या शादी ब्याह में बहुत यूज़ होता है। ये कुछ घर सजाने के ही सामान हैं। इसे क्या कहते हैं ये तो मुझे भी नहीं पता, शायद बेल है। ये कुछ क्रिसमस ट्री भी है यहाँ पे, जो क्रिसमस के बाद भी लोग यूज़ करते हैं इसको घर सजाने को।
ये देखिए वापस से यहाँ पे बहुत सारे क्रिसमस कैप हैं और क्रिसमस के बेल्स हैं, ये न्यू ईयर के बेल्स हैं, लाइट्सें हैं, तो आप ले सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि फेस्टिवल चलाओ। ये देखो सांता क्लॉज <laughs> सो क्यूट। ज़रूरी नहीं है कि फेस्टिवल चला गया तो फिर हम क्यों ख़रीदे। कभी-कभी चीज़ें होती हैं ना कि आप ऑफ सीज़न में भी ख़रीद लो और वो काम आ जाती हैं। चलो हमने कुछ शॉपिंग कर लिया और मैं दूसरे ब्लॉग में दिखाऊंगी कि हमने क्या-क्या शॉपिंग करा। और फ़िलहाल हमने टैक्सी लिया और हम काफ़ी थक चुके थे, भूख भी लग रही थी, तो सो अब हम वापस स्टेशन के साइड हम जा रहे हैं। वहाँ से हम ट्रेन लेंगे और फिर हम अपनी जगह के लिए पहुँचेंगे। और ये है चर्च गेट स्टेशन, यहाँ से आपको हर जगह की ट्रेनें मिलेंगी। तो I hope मेरे दोस्तों आपको छोटा सा ब्लॉग था और I hope आपको अच्छा लगा हो। और इसमें मैं क्या इम्प्रूवमेंट कर सकती हूँ जिससे आपको और कुछ इन्फॉर्मेटिव क्या चीज़ें आपको चाहिए आप बताओ, मैं उस हिसाब से इस ब्लॉग को बनाने की कोशिश करूँगी। आपको अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। चलिए आपको चलिए आप अपना ध्यान रखिए, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।